हेलो प्रेंट्स तो आज का हमारा टोपिक है बैसिक रूल पोर रिटेनिंग वाल डिजाइन टाइप 3 काउंटर फोट वाल इससे पहले कि जो हमारे वीडियो थी और टाइप फर्स्ट ग्रेविटी वाल और टाइप 2 केंटी लिवर वाल के उपर थी और उन वीडियो में मैंने आपको बताया है कि जो रिटेनिंग वाल होती है उसकी डाइमेंशन आप साइट पर ही कैसे निकाल सकते हैं कुछ पॉइंट बताए उसके लिए ठीक है इससे पहले अगर आपने वी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकम काउंटरफोर्ट वाल हो ओर केंटलीवर..... वाल होती उनमें क्या डिफिरेंट्स होता है ठीक है आया कैंध अब साइड पर देखोगे तो यह दोनों जो दोनों रिटटेनिंग वाल होती है काउंटरफोर्ड वाल और केंटीलिवर वाल वह सेम दिखाए देती है बस चसम्रा अलग से जो वाल बनाते सपोर्ट के लिए यह होती है किसमें काउंटर फोड़ वाल में और रिटेनिंग और जो केंटी लिवर वाल होती है उसमें यह नहीं होती है ऐसमें यहां बनाते हैं जो न्यांने कीism बनारी सब्सक्राइब को मिनिमम मिटर केमें अधिक मेट आती तो उसकी कंटर वाल बनाना पड़ेगा है अगर हैट उसकी जादा होगे तो सबसक prot के खुछ देना रहता है और इसमें सब्सक्राइब काउंप इसांटरो रपोट के लिए जो वाल बनाए जाती है है यह सपोर्ड के लिए बनाए जाती है और यह ठीक है उस ट्रेम की बोटम भी इतना ही रहेगा जो टोलंत रहेगी बीवाइट्री रहेगी और जो स्टेम का टोब होता है जिरो प्री मिनिमम होता है ओके अब हमारा जो सबसे बड़ा चन्जस है वह क्या है यह वाला वाल ठीक है अब मैं आपको बता दूँ कि जो हमारी यह वाल होती है औरेंज कलर में यह हम सपोर्ट के लिए लगाते हैं ठीक है तो इसकी जो मिनिमम थिकनेस होती है वह होती है मिन्म मिन्म रहता है अब सकते लेकिन 200 mm से कम नहीं ले सकते है ठीक है को आपको तीसरी वॉल स्टार्ट करना पड़ेगा छोति भी बनाना पड़ेगा ठीक उनके बीच कि जो डशन सोती हो कितने वोते इनर से इनर तो वह 0.3 6 जद तो बीच में ले सकते 0.6 लिए उसमें इन्टौ कर दीड़ि तो आपकी एक वाल sewn से दूसरे वाइल की डिस्टेंस से निकलाएगी बाकी चीजे सेम होती है डिजाइन में कोई फरक नहीं है सभी फर्मूले शेम होते हैं उसके लिए आप वीडियो देख लिजिए केंटी लिवर वाल का लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लेस इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें टैंक्यूं